Good evening, hello everyone, and thank you for all of you कि आप लोगों ने मेरे uh, एक छोटे से प्रयास को जो मैंने अपना इंटरव्यू का जो एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया, आपने उसको उस जगह तक पहुंचा दिया जहां तक मुझे तो उम्मीद नहीं थी। बट हाँ, जेन्युइनली मेरा वो एकदम uh, क्या कहना चाहिए, सच्चा एक्सपीरियंस था जो मैंने आपके साथ शेयर किया, उसमें कुछ भी बनावटी नहीं था। और आज का वीडियो भी मैं उन क्वेश्चंस को लेकर के बना रही हूँ जहाँ बहुत सारे इस जो व्यूअर्स थे मेरे, उन्होंने पूछा कि भाई आप मैम ये बताइए कि हम Demo कौन से सब्जेक्ट का तैयार करें, हम Demo में क्या क्या सारे सब्जेक्ट्स का बनाएंगे, क्या हम Demo लेकर के जाएं बना करके, या लेसन प्लान बना के लेके जाना होता है। तो मैं इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आपके शायद दे पाऊँ, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो ये बनाया, एक मैं और बनाऊंगी इससे रिलेटेड, बट इसमें आपको मैं बेस बना देती हूँ कि देखिए, सबसे पहले तो जब आप Primary टीचर के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे यहाँ केंद्रीय विद्यालय में चार सब्जेक्ट्स हैं जो स्कॉलास्टिकली पढ़ाए जाते हैं, जिसमें हैं दो लैंग्वेजेस, एक हिंदी और एक इंग्लिश, और एक होता है हमारा मैथ्स जो नंबर बेस्ड है, और एक है हमारा ईवीएस जिसको हम कहते हैं एनवायरमेंटल स्टडीज़। और इसके अलावा हमारे यहाँ जो है नॉन स्कॉलास्टिक सब्जेक्ट्स होते हैं, लाइक म्यूज़िक है, स्पोर्ट्स है, योग है और ड्राइंग है। इसके साथ में जब आपको सब्जेक्ट्स पता चल गए हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि सब्जेक्ट्स की कॉम्पिटेंसीज होती हैं, हर सब्जेक्ट की अपनी एक Competency है जो हमें उन बच्चों में डेवलप करनी है। तो वो कॉम्पिटेंसीज आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि जब आपको कॉम्पिटेंसीज समझ में आएंगी तो आप Demo बहुत अच्छा देंगे। तो देखिए, लैंग्वेजेस जो हैं दो हैं, एक हिंदी और इंग्लिश, दोनों की चार चार कॉम्पिटेंसीज हैं, दोनों की Competency सेम होती हैं। एक है लिसनिंग, एक है स्पीकिंग, एक है रीडिंग और राइटिंग। मतलब पहले बच्चा सुनेगा, फिर बोलेगा और उसके बाद पढ़ेगा और देन वो लिखेगा। देन आप देखिए, उसके बाद आप नेक्स्ट सब्जेक्ट हमारा आता है मैथ्स का। मैथ्स में आपको नंबर बेस्ड जो टीचिंग है वो करनी है, तो उसमें हमारी कॉम्पिटेंसीज आती हैं चार। एक है फॉर्मिंग नंबर्स जिसको नॉलेज बेस्ड भी कहा जा सकता है। एक है हमारा अंडरस्टैंडिंग बेसिक कॉन्सेप्ट्स, जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स जो हमारे मैथ्स में आते हैं, ठीक है। और एक एबिलिटी है जो थर्ड नंबर की है, that is ability to compute. और फोर्थ Competency है हमारी पीएसए, यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी, ये बच्चों में हमें डेवलप करनी है। देन थर्ड हमारा जो सब्जेक्ट है, मीन्स एक्चुअली फोर्थ, बिकॉज दोनों लैंग्वेजेस एक ही में आ आ गई हैं, तो ईवीएस के लिए हमारी जो कॉम्पिटेंसीज हैं वो तीन हैं। एक है ऑब्जर्वेशन, एक है आइडेंटिफिकेशन और the third one is discovering facts. तो ये चार तीनों कॉम्पिटेंसीज आपको पता होनी चाहिए। तो अब आप देखिए कि आपके पास, अब आपको समझ में आ गया होगा कि हमारे सब्जेक्ट्स हम किस तरीके से बच्चों तक लेकर जा रहे हैं।
ये हुआ Primary टीचर्स के लिए। लेकिन अगर आप टीजीटी और पीजीटी का इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो उसमें आपके पास ये कॉम्पिटेंसीज की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि फिर आप अपने सब्जेक्ट पर कमांड जितनी अच्छी होगी, आप उतना ही अच्छा Demo देंगे। तो जितनी भी आपकी नॉलेज है, वो आपके सब्जेक्ट की, वो आपकी टीजीटी पीजीटी के लिए ज़रूरी है। और पीआरटी के लिए तो आपकी नॉलेज कम, स्किल ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि टीचिंग स्किल होनी चाहिए। देन जब आपको Competency समझ में आ गई तो नेक्स्ट पार्ट है जो मेरा, उसमें मैं आपको बताऊंगी कि हमारी Primary में जो Books हैं वो कौन-कौन सी हो सकती हैं। ठीक है, कौन सी Books हम अपने केंद्रीय विद्यालय में चलाते हैं जो बच्चे पढ़ते हैं इन कॉम्पिटेंसीज को डेवलप करने के लिए। तो हमारी चार किताबें सिर्फ हैं, चार सब्जेक्ट हैं तो चार किताबें हैं, वो भी NCERT की होती हैं। हम किसी भी अदर पब्लिकेशन को अपने बच्चों को नहीं पढ़ाते हैं। तो पहली है एक रिमझिम, एक है मैरी गोल्ड, और तीसरी है मैथ मैजिक, और एक है हमारी ईवीएस की जो ऑल अराउंड अस, यानी कि आसपास जिसको हिंदी में कहते हैं। तो अब देखिए चार किताबें हैं ये, इसमें सिर्फ नंबर बदलता है। क्लास वन का होगा तो रिमझिम वन, क्लास टू की होगी तो रिमझिम टू, क्लास थ्री की होगी तो रिमझिम थ्री, क्लास फोर की होगी तो रिमझिम फोर, क्लास फाइव की होगी तो रिमझिम फाइव। सिमिलरली आप आदि आगे वाली Books में भी इनको जोड़ करके देख सकते हैं। तो अब आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं, आपके पास ज़रूरी नहीं कि सारी किताबें हों, तो आप क्या करेंगे, आप NCERT की वेबसाइट पर जाइए और इन सारी Books को पीडीएफ के फॉर्म में डाउनलोड कीजिए और उसके बाद आप अपनी पसंद का एक एक चैप्टर लेकर के Demo के लिए तैयार कीजिए। तो आपको बहुत ही आसान हो जाएगा, आपका इंटरव्यू बहुत आसान होने वाला है, क्योंकि मैं जो ट्रिक्स आपको बता रही हूँ वो बहुत ही मज़ेदार हैं और बहुत ईजी हैं आपके लिए, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है आपको। बस आप डाउनलोड कीजिए और बुक का कोई भी चैप्टर निकाल करके आप उसमें पढ़िए, और उसके साथ साथ जो बुक में टीचर्स नोट दिया गया है हर यूनिट के बाद कि टीचर को क्या करना है, वो ज़रूर पढ़िए। बिकॉज अगर आपने वो पढ़ लिया तो आपका Demo मतलब जो आप एक्सपेक्ट नहीं करेंगे उससे भी बहुत अच्छा होगा, आपको हंड्रेड परसेंट मार्क्स मिलेंगे उसमें। ठीक है, अब आपके पास Books हो गई, कॉम्पिटेंसीज हो गई और आपको समझ में भी आ गया। अब आपको Demo के लिए क्या करना है कि मैंने जैसे बताया, आप कोई भी एक चैप्टर ले लीजिए और Demo की तैयारी करेंगे। लेकिन मेरी एक सुझाव ये रहे कि आप तीनों सब्जेक्ट का एक एक Demo रेडी कर लीजिए। अब Demo आपका कितने मिनट्स का होना चाहिए, दस मिनट से ज़्यादा का Demo आप बिल्कुल तैयार मत कीजिए, क्योंकि उससे ज़्यादा टाइम आपको कोई पैनल नहीं देने वाला है। आपको उस दस मिनट में ही अपनी सारी स्किल को वहाँ तक लेकर जाना है, आपको बता देना है कि मुझे क्या क्या आता है। ठीक है, अब आपने दस मिनट के लिए अगर Demo तैयार किया तो उसको क्या आप लिख कर ले जाएंगे? नेवर। आपको लिख कर ले जाने की ज़रूरत नहीं है, आप उसकी, आप उसको अपने घर पर लिख लीजिए और उसकी प्रैक्टिस कर लीजिए, और आपके यहाँ माइंड में होना चाहिए, आपका Demo जो है आपके यहाँ होना चाहिए स्टेप बाय स्टेप। ठीक है, अब आप क्योंकि थ्री पी फॉलो करते हैं हम लोग, थ्री पी का मतलब होता है सबसे पहले प्लानिंग, फिर है हमारा उसका प्रेजेंटेशन और थर्ड नंबर पर आ जाता है हमारा सॉरी पहले हमारा है प्रिपरेशन एंड देन प्रेजेंटेशन और फिर देन परफॉर्मेंस ठीक है? तो आप इस थ्री पी पर वर्क करते रहेंगे और उसके बाद क्या करेंगे आप जो पार्ट ले रहे हैं, क्योंकि आप पूरा चैप्टर टेन मिनट्स में नहीं पढ़ा सकते हैं तो उसमें से कोई एक पार्ट लीजिए, छोटा पार्ट लीजिए, बहुत ही छोटा पार्ट, और उसमें आपका एक टारगेट होना चाहिए। जब आप पढ़ाएँगे तो बच्चे के पास में कोई टारगेट लेकर जाएँगे ना कि लाइक अगर हमें बच्चों को, मान लीजिए कि मैंने ईवीएस में एक Competency सॉरी एक चैप्टर लिया शेल्टर वाला अ शेल्टर सो हाई ठीक है? तो शेल्टर सो हाई में जो मेन मेरी Competency होगी वो होनी चाहिए कि मैं बच्चों को शेल्टर के बारे में बता रही हूँ। तो मेरा टारगेट ऑफ़ लर्निंग यानी कि इसको शॉर्ट में कहते हैं टी एल ओ तो आप उस टी एल ओ को ज़रूर स्पेसिफाई कीजिए कि मैं आप अपने Demo में ये टॉपिक लेने जा रही हूँ और इसमें मैं ये डेम ये टारगेट मेरा रहेगा। और जब आप टारगेट आपका फोकस्ड रहेगा तो आपका काम भी उसी टारगेट के आसपास रहेगा। ज़रूर से ज़रूर मेंशन करें। जहाँ आपने टीएलओ शब्द यूज़ किया और अपना टीएलओ उनको बताया तो वो समझ जाएँगे कि आपको केंद्रीय विद्यालय के प्रोसेस पढ़ाने की टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का आपको एबीसीडी बहुत अच्छे से आता है। और इस इसी पॉइंट को लेकर के अपनी एक्टिविटी बनाएँ। एक्टिविटी बहुत छोटी होनी चाहिए, टू द पॉइंट होनी चाहिए और वेरी इफ़ेक्टिव होनी चाहिए। नेक्स्ट, आप वहाँ जितने भी पैनलिस्ट बैठे हैं उनको अपना स्टूडेंट समझें और स्टूडेंट्स की तरह ही उनको बैठ करके आराम से लें, टिकअप करें और उन्हें पढ़ाएँ। और नेक्स्ट जो मेरा वीडियो बनेगा आपके लिए, ये आपका तैयार हो गया। अब मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, तीन Demo वीडियोस में बनाऊंगी कि आप मैथ्स का कैसे Demo देंगे और ईवीएस का Demo आप कैसे देने वाले हैं और लैंग्वेज का Demo आप कैसे देने वाले हैं। मैं उन सबके लिए आपको एक एक वीडियो बना करके दूंगी। तो लैंग्वेज में मेरे दो वीडियोस आएंगे। आई होप कि ये वाला वीडियो भी आपको आपके बहुत सारे पॉइंट्स को क्लियर करेगा कि आप अपने वीडियो, अपने इंटरव्यू के लिए कैसे तैयार करेंगे। Thank you for watching this video. और अगर like एंड share करना चाहें तो अच्छा है, आ, क्योंकि ऐसी मदद होती रहनी चाहिए सब लोगों की। Thank you and wish you all the best for your interview.